Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. हम important gk question की सीरीज़ पढ़ रहे थे, तो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, जर्मनी का एकीकरण किसने किया? आपने वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ा होगा, जर्मनी का एकीकरण किसने किया था? बिस्मार्क ने। याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछा गया है। और अगर बात की जाए कि भारत का एकीकरण किसने किया या भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है, तो आंसर आएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये नाम तो आपको कभी भी नहीं भूलना है। एकता पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है। इन्हीं की याद में 31 अक्टूबर को इनके जन्मदिन पर क्या मनाया जाता है? एकता दिवस मनाया जाता है। और इनसे रिलेटेड फैक्ट क्या-क्या हो सकते हैं कि भारत में जो बहुत सारी रियासतें थी, कितनी रियासतों का एकीकरण किया था ये आपको बताना है। ये किसने किया था? सरदार पटेल जी ने किया था। केवल तीन ऐसे प्रांत थे जो भारत में नहीं मिले थे, फिर इनके लिए अलग से मिलाया गया था, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद और जूनागढ़। ये आपने पढ़ा होगा, जिसमें ऑपरेशन पोलो का नाम सुना होगा, जिससे हैदराबाद को जोड़ा गया था। जम्मू कश्मीर को विलय पत्र के द्वारा साइन करके जोड़ा गया था। ये याद रखना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। स्टैचू ऑफ यूनिटी, जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है ये कहाँ पर है? ये है गुजरात के केवड़िया प्रांत में। याद रखना है, 182 मीटर की जो क्या है हाइट की प्रतिमा है सरदार पटेल जी की। सोजे वतन पुस्तक किसने लिखी है? सोजे वतन पुस्तक किसने लिखी है? प्रेमचंद्र जी ने लिखी है, याद रखिएगा। ये प्रश्न भी पूछा गया है एग्जाम में। मुंशी प्रेमचंद का एक क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट है, वो कौन सा है? गोदान और गबन। एक महान उपन्यासकार, कहानीकार, महान साहित्यकार थे प्रेमचंद जी। तो गोदान और गबन जो हैं प्रेमचंद जी की रचनाएं हैं, इसको भी याद रखिएगा। फिर कादम्बरी किसकी रचना है? तो कादम्बरी बाणभट्ट की रचना है, ये आपने तो पढ़ा ही होगा। किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में अपना पहला कारखाना लगाने की इजाज़त दी थी? तो वो बादशाह कौन था? जहांगीर था। जहांगीर एक कला प्रेमी शासक था। तो याद रखिएगा, अंग्रेजों के समय पे सबसे पहली फैक्ट्री जो लगी थी वो जहांगीर के समय लगी थी। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो विश्व बैंक का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। 1945 में स्थापना हुई थी। ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के थ्रू क्या हुआ था? दो संगठन का निर्माण हुआ था, एक तो था वर्ल्ड बैंक और दूसरा था आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड। जो ease of doing business report है ये कौन सा संगठन निकालता था? ये वर्ल्ड बैंक निकालता था, जो अब नहीं निकालेगा।
पेंसिल की लीड किस तत्व की बनी होती है? तो पेंसिल की लीड ग्रेफाइट की बनी होती है। ग्रेफाइट क्या है? कार्बन का अपर रूप है। जो हीरा होता है और ग्रेफाइट होता है, ये दोनों क्या है? कार्बन के ही अपर रूप होते हैं। तो जो ग्रेफाइट की, जो पेंसिल की लीड होती है वो ग्रेफाइट की बनी होती है। रिवर्स फ्लिप का संबंध निम्नलिखित में से किस देश से है? तो क्या आपको पता है कि रिवर्स फ्लिप किससे संबंधित है? आप अपना आंसर गैस कर लीजिएगा। आंसर है हॉकी। हॉकी से किसका संबंध है? रिवर्स फ्लिप एक टर्म है जो हॉकी से रिलेटेड है। हॉकी का नाम आया है तो आपको एक नाम याद रखना है, मेजर ध्यानचंद। अभी आपको पता होगा कि जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, जो कि खेलों के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार होता था, तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल के क्या कर दिया गया है? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार कर दिया गया है। इसको बिल्कुल आपको याद रखना है। मेजर ध्यानचंद पुरस्कार खेलों का सबसे बड़ा पुरस्कार है। इसमें 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। याद रखिएगा, 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। और अभी जो करंट अफेयर का क्वेश्चन इसमें बनेगा वो ये बनेगा कि इस वर्ष का ध्यानचंद पुरस्कार किसको दिया गया है। तो इस वर्ष का मेजर ध्यानचंद पुरस्कार शरद कमल को दिया गया है, जिनका संबंध किस खेल से है? टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं, एक महान खिलाड़ी हैं जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में सर्वाधिक मेडल लाने का गौरव प्राप्त किया है। तो याद रखिएगा, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार 2022 के लिए शरद कमल एकमात्र खिलाड़ी को मिला है। संविधान सभा की पहली बैठक किस दिन हुई थी? तो ये डेट तो आपको याद ही होगी, 9 दिसंबर 1946। 9 दिसंबर 1946 सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा जी की अध्यक्षता में संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। और फिर उसके बाद दो दिन बाद 11 दिसंबर को, याद रखिएगा जो ये पहली बैठक हुई थी इसमें सच्चिदानंद सिन्हा स्थायी अध्यक्ष ना होके अस्थायी अध्यक्ष के रूप में नामित हुए थे। फिर दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की अध्यक्षता में इनको क्या बनाया गया था? संविधान सभा का स्थायी चेयरमैन बनाया गया था, स्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। ये फैक्ट आपको याद रखना है। अब संविधान की बात आई है तो संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान बनकर तैयार हो गया था, इसीलिए 26 नवंबर का दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ये हम कब से मना रहे हैं? तो 2015 से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जो 125वीं जयंती थी तभी ये रखा गया था ऐसा कि 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाएगा। लेकिन 26 जनवरी को क्या हुआ था? तो 26 जनवरी 1950, ये तो आप सभी जानते होंगे कि 26 जनवरी को क्या हुआ था।
Bharat as a republic country माना गया था, मतलब भारत एक गणतंत्र देश बन गया था, क्योंकि भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 से ही लागू हुआ था। संविधान के रचयिता कौन माने जाते हैं? जो ड्राफ्टिंग कमेटी है इसके हेड कौन माने जाते हैं? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को विधि पुरुष के नाम से जाना जाता है। अंबेडकर जी का नाम जब भी आता है तो छः से सात पॉइंट आपके माइंड में क्लिक करने चाहिए, जैसे कि डॉक्टर अंबेडकर विधि पुरुष के नाम से जाने जाते हैं। इनका जो जन्मदिन है वो चौदह अप्रैल को मनाया जाता है। इनका जो मरण दिवस है, तो चूंकि इन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था इसलिए इसे महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाया जाता है। इनकी मृत्यु कब हुई थी? याद रखिएगा 6 दिसंबर 1956। तो 2022 में इनका कौन सा महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया है? तो 2022 में छियासठवां महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया है। मूकनायक पत्रिका किसने लिखी थी? तो डॉक्टर अंबेडकर ने लिखी थी। जातियों का अंत रचना किसकी है? डॉक्टर अंबेडकर की है। बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना करने वाले भी डॉक्टर अंबेडकर थे। और महाड़ सत्याग्रह, महाड़ सत्याग्रह जो कि इन्होंने छुआछूत को कम करने के लिए चलाया था, याद रखिएगा, वो भी डॉक्टर अंबेडकर की पहल थी। और जो पूना पैक्ट पर साइन हुए थे 1932 में महात्मा गांधी और अंबेडकर जी के बीच में पूना पैक्ट साइन हुआ था। इतने क्वेश्चन आपको याद रखना है। सुंदरवन नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यूनेस्को में शामिल है, याद रखिएगा। सुंदरवन नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? वेस्ट बंगाल में स्थित है। सुंदरवन का नाम आया है तो आपने मैंग्रोव डेल्टा का नाम सुना होगा, ये सबसे बड़ा मैंग्रोव है भारत विश्व का, तो आपको याद रखना है सुंदरवन डेल्टा वेस्ट बंगाल में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस है? तो ये आप सभी को पता होगा, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है, बहुत ही फेमस है। वन हॉर्न राइनो, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये बहुत ही औसम टाइप का फैक्ट है, तो याद रखिएगा कि ये असम में स्थित है। और यहाँ पर अभी वन हॉर्न राइनो के लिए एक यूनिकॉर्न प्रोजेक्ट भी शुरू हुआ है, तो उसे भी याद रखिएगा। और मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो मानस राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। कच्छ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? कच्छ राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है, इसको भी याद रखिएगा। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। कालिदास ने प्रायः अपनी सभी रचनाओं को किस भाषा में लिखा है? तो कालिदास जी ने अपनी रचनाओं को किस किस भाषा में लिखा है? संस्कृत भाषा में लिखा है। कालिदास जी एक महान कवि, महान लेखक, महान साहित्यकार, जिनकी जो कृतियां हैं वो बहुत ही अनुपम है, अतुलनीय है।
कालिदास जी का नाम आया है तो आप वैसे तो आपको याद होगा, बट फिर भी अगर किसी को कठिनाई होती है उनकी रचनाओं को याद करने के लिए तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, Ritu maker M B A. Ritu maker M B A से आप कैसे याद कर सकते हैं? देखिए ऋतु, तो ऋतु से क्या हो जाएगा? ऋतु संहार, ठीक है। मे से हो जाएगा मेघदूतम, और फिर एम से क्या हो जाएगा? मालविका अग्निमित्रम। इस तरीके से आप याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही अच्छा फैक्ट है। और विक्रमोर्वशीयम हो जाएगा, विक्रमोर्वशीयम पढ़ा होगा आपने, अभिज्ञान शकुंतलम पढ़ा होगा, तो ये सब कालिदास जी की रचनाएं हैं जो आपको याद रखना है। हरियाणा के किस जिले में मोतीलाल नेहरू स्टेडियम स्थित है? तो ये तो हरियाणा पीसीएस में ही पूछा जा सकता है, बस याद रखिएगा सोनीपत में है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? ये प्रश्न MPPSC पूछ चुका है और इस तरीके के फैक्चुअल क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में, तो आप पढ़ लीजिएगा कि क्रिकेट का जो पिच होता है उसकी लंबाई कितनी होती है, तो वो होती है 22 गज। 22 गज कितने, 22 गज को यदि आप मीटर में कन्वर्ट करेंगे या सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना होगा आपको बताना है ये। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब से की गई? तो 1972 के एक्ट के तहत भारत में 1973 से क्या की गई? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। प्रोजेक्ट टाइगर जो कि टाइगर के संरक्षण के लिए बनाया गया था। याद रखिएगा इंडिया में सर्वाधिक टाइगर कहाँ है? एमपी में है, 526 उनका नंबर है। निम्नलिखित में से किस समिति का गठन केंद्र और राज्यों के संबंधों का पता लगाने के लिए, इसको आप कितने भी बार मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, यूपीएससी में पूछा गया, MPPSC में पूछा गया और भी अन्य एग्जाम में आ चुका है। सरकारिया समिति, देखिए सरकार क्या करती है, सरकार केंद्र में भी होती है और राज्य में भी होती है, तो याद कर लीजिएगा आपकी जो सरकारिया समिति थी उसने सेंट्रल स्टेट रिलेशन के लिए बहुत अधिक काम किया था, बहुत सारी रिकमेंडेशन दी थी जिसमें से कुछ रिकमेंडेशन को अपनाया भी गया था। भारत में सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन कहाँ होता है? तो आप सभी जानते होंगे गुजरात में होता है, ये तो फैक्चुअल क्वेश्चन है। भारत में हरित क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि यहाँ पर यदि विश्व हो जाएगा तो आंसर चेंज हो जाएगा। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन कहलाते हैं? Verghese Kurien, sorry Norman Borlaug. Norman Borlaug को भारत में कहा जाता है और वर्गीस कुरियन को विश्व में कहा जाता है। भारत में पीली क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो पीली क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? सैम पित्रोदा। जो सैम पित्रोदा हैं उन्हें पीली क्रांति का जनक कहा जाता है। और पीली क्रांति का संबंध किससे है? जितने भी ऑयल वाली फसल होती है उन सबका संबंध पीली क्रांति से होता है।
गुलाबी क्रांति। तो गुलाबी क्रांति वाले कौन है? दुर्गेश पटेल। दुर्गेश पटेल क्या है? गुलाबी क्रांति से रिलेटेड हैं। 1815 में कोलकाता में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? तो आत्मीय सभा की स्थापना करने वाले महान व्यक्तित्व कौन थे? राजा राम मोहन रॉय। देखिए राजा, अब रामचंद्र जी तो राजा भी थे अयोध्या के, तो याद रखिएगा ये सबके क्या है, चाहे वो राम हो या फिर मोहन हो, दोनों ही एक तरीके से राजा ही थे। और ये क्या है, मन, मतलब राजा राम मोहन रॉय जो है ये तो वैसे भी बहुत फेमस हैं। राजा राम मोहन रॉय जी कौन कौन कहलाते हैं? ये भारतीय पुनर्जागरण के पिता कहलाते हैं। तो इनका नाम आपको याद रखना है। और इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। और इससे रिलेटेड जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये है कि सती प्रथा के लिए कानून बनाने वाले कौन से व्यक्तित्व थे? तो वो राजा राम मोहन रॉय थे, जिन्होंने विलियम बेंटिक की हेल्प से क्या बनाया था? सती प्रथा उन्मूलन कानून बनाया था। दलदली भूमि में कौन सी गैस होती है? कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि दलदली भूमि में मीथेन गैस होती है और ये बहुत ही उपजाऊ होती है। भारतीय क्रांतिकारी ने किस भारतीय क्रांतिकारी ने केसरी और मराठा अखबारों का संपादन किया था? तो वो कौन थे? वो थे लाला लाजपत रॉय। याद रखिएगा, सॉरी, बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक जी थे जिन्होंने क्या किया था? केसरी और मराठा अखबार का प्रतिपादन किया था। अकबर के नवरत्नों में से जो टोडरमल थे, तो टोडरमल की जो भूराजस्व व्यवस्था है वो बहुत ही अधिक फेमस थी, याद रखिएगा। तो आपसे जो अकबर के नवरत्न हैं वो भी पूछा जा सकता है कि जो बीरबल था वो किससे रिलेटेड था, या मुल्ला दो प्याजा किससे रिलेटेड था, या उनके नाम भी पूछ सकता है। तो आपको पूरे अकबर के नौ रत्न याद कर लेने हैं। आप पढ़िए, भले आप देख कर लिखिए, लेकिन कमेंट बॉक्स में अकबर के नौ रत्न के नाम लिखकर बताइए। इससे क्या होगा कि इससे आपको याद हो जाएगा। कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में किस जैन संत की विशाल प्रतिमा है? तो वो प्रतिमा जो है वो गोमटेश्वर में, एक्चुअली ये क्वेश्चन थोड़ा सही नहीं दिया है, गोमटेश्वर तो स्थान है, वो जो प्रतिमा है वो भगवान बाहुबली की है। याद रखिएगा, बहुत ही विशाल प्रतिमा है भगवान बाहुबली की। कर्नाटक कहाँ आता है? श्रवण बेलगोला में आता है, इसको भी याद रखिएगा। पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु, तो याद रखिएगा ना तो इसका आंसर अठारह वर्ष है और ना ही पच्चीस वर्ष है, आंसर है इक्कीस वर्ष। पंचायत का सदस्य बनने के लिए इक्कीस वर्ष आयु होती है। जो अठारह वर्ष आयु होती है ये वोटिंग के लिए होती है, याद रखिएगा। पहले आयु इक्कीस वर्ष होती थी वोट डालने के लिए, फिर इकसठवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा इसे अठारह वर्ष किया गया।
अगर आप लोकसभा का सदस्य बनना चाहते हैं तो 25 साल का होना ज़रूरी है, और राज्यसभा का चाहते हैं राज्यसभा का चाहते हैं तो 30 साल ज़रूरी है, और राष्ट्रपति के लिए 35 वर्ष का होना आवश्यक है। चंडीगढ़ में रॉक गार्डन का निर्माण किसने करवाया था? तो चंडीगढ़ में रॉक गार्डन का निर्माण कराया था नेकचंद सैनी ने। विश्वनाथ आनंद किस खेल से रिलेटेड है? आप सभी जानते होंगे, चेस के एक महान खिलाड़ी हैं विश्वनाथ आनंद, और अभी इनको जो चेस फेडरेशन है उसका भी प्रमुख बनाया गया था। सुपीरियर झील जो दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, यह किस किस देश में स्थित है? सो सुपीरियर झील कहाँ पर स्थित है? <coughs> साउथ अमेरिका में स्थित है, याद रखिएगा। पूर्व से पश्चिम तक भारत का विस्तार कितना है? ये तो आप लोगों ने जब आप पढ़ना शुरू करते हैं आपने तभी पढ़ लिया होगा कि पूर्व से पश्चिम तक का जो भारत का विस्तार है वो कितना है? उनतीस तैंतीस किलोमीटर। ये पूर्व से पश्चिम का विस्तार है। अगर नॉर्थ से साउथ का विस्तार पूछेंगे तो आप बता सकते हैं क्या कितना है, आप बताइएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत की स्थलीय सीमा कितनी लंबी है? तो वो कितनी लंबी है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है, याद रखिएगा इसको। सन सत्रह सौ चौरासी में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो एशियाटिक सोसाइटी ये कहाँ? कोलकाता में है, और इसकी स्थापना जोनास साल्क ने की थी। ये नाम भी आपको याद रखना है। फिर किस संविधान संशोधन के द्वारा 6 से 14 वर्ष की आयु को शिक्षा का मौलिक अधिकार का दर्जा मिला था? Most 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 important question है ये। 86वां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है उसके तहत बच्चों को ये राइट दिया गया था कि जो शिक्षा का अधिकार है वो उनका मौलिक अधिकार है। अब शिक्षा के अधिकार की बात आई है यहाँ पर, तो याद रखिएगा आर्टिकल 21 जो है वो भी शिक्षा के अधिकार से रिलेटेड है। डीपीएसपी में भी शिक्षा के अधिकारों की बात की गई है, और जो शिक्षा है वो सतत विकास लक्ष्य जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसमें भी शिक्षा को प्रदान करने की बात की गई है। तो इतने फैक्ट आपको पता होने चाहिए। भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार को चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया? सभी को पता होगा, संपत्ति का जो अधिकार है उसे हटा दिया गया था। सशस्त्र झंडा, सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 7 दिसंबर को मनाया जाता है, इसको भी याद रखिएगा। दुनिया की सबसे बड़ी समुद्री सीमा वाला देश कौन सा है? तो जो कनाडा है, इसकी सीमा सबसे बड़ी है दुनिया में, जो समुद्री समुद्री तटों से टच करती है। दुनिया का सबसे बड़ा लैंडलॉक देश कौन सा है? स्थलीय सीमा, सॉरी, इस सबसे बड़ा स्थलीय सीमा वाला देश पूछा है, या लैंडलॉक अलग होता है। स्थलीय सीमा देश, स्थलीय सीमा वाला जो सबसे बड़ा देश है वो है चाइना।
याद रखिएगा ये चांदनी चौक टू चाइना वाला ही चाइना है। वायुमंडल के किस परत में मौसम संबंधी परिवर्तन देखने मिलते हैं? तो जो सबसे नीचे होता है क्षोभ मंडल, उसमें क्या होते हैं? ये आयन मंडल दिया है इसमें आंसर, आंसर तो क्षोभ मंडल ही होगा इसका। हाँ, क्षोभ मंडल ही आंसर है। क्षोभ मंडल में सारी मौसम संबंधी घटनाएं, जो बारिश होती हैं, जो परिवर्तन होता है, वो सब किस में होता है? क्षोभ मंडल में होता है। फिर समताप मंडल होता है, तो समताप मंडल में कौन सी लेयर होती है? तो यहाँ पर ओजोन लेयर पाई जाती है। जो आयन मंडल होता है, तो आयन मंडल में क्या होता है? जो कम्युनिकेशन वाला काम होता है वो यहाँ पर होता है। और इसके बाद होता है बहिर्मंडल, एक्सोस्फीयर बोला जाता है जिसको। इस संसार में सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो आपको पता होगा कि जो दक्षिण चीन सागर है वो काफ़ी बड़ा है, तो याद रखिएगा। किस राज्य की सीमा चीन, नेपाल और भूटान तीनों से लगती है? कई बार ये प्रश्न आ चुका है। आपको नॉर्थ ईस्ट, जो भारत का मैप है उसमें भी जो नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हैं सारे, उनकी सीमा कौन-कौन से अन्य पड़ोसी देशों से लगती है, भारत के कौन-कौन से राज्यों की सीमा किस-किस देश से लगती है, इससे रिलेटेड फैक्ट आप पढ़ लीजिएगा, ये जरूर पूछा जाता है एग्जाम में। लिपुलेख दर्रा, लिपुलेख दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है, याद रखिएगा। मालिनी याद कर लीजिए आप, एक कोड है मालिनी, तो आपको याद रहेगा कि उत्तराखंड में कौन-कौन से हैं। माना दर्रा है, नीति दर्रा है और लिपुलेख दर्रा है। ये दर्रे से रिलेटेड क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता कब हुआ था? तो आप जानते हैं कि सूरत की जो फूट बोला जाता है वो 1907 में हुई थी और फिर 1916 में पुनः नरम दल और गरम दल एक साथ आ गए थे, तो ये आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्री जल में लवण की औसत मात्रा कितनी होती है? आप जानते हैं कि जल की मात्रा तो बहुत अधिक है, लेकिन जो पीने योग्य जल है वो कितना है? मात्र 3% है। तो जल की मात्रा में जो लवण है वो 3.5% होती है। भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं? तो मौलिक कर्तव्य रूस से लिए गए हैं। जो फंडामेंटल राइट है वो अमेरिका से लिए गए हैं और जो संसद का कॉन्सेप्ट है वो ब्रिटेन से लिया गया है। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कौन, मतलब दो शब्द, तीन शब्द जोड़े गए थे, लेकिन यहाँ पर दो शब्द कौन-कौन से जोड़े गए थे? याद रखिएगा कि धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी। आपको प्रस्तावना क्या याद है? हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा इसके सभी नागरिकों के लिए सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, ये पूरी की पूरी प्रस्तावना आपको रट लेनी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको प्रस्तावना समझ में आ गई तो आपको बहुत सारे फैक्ट तो वैसे भी क्लियर हो जाते हैं।
ये क्वेश्चन हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। ऋतु संहार, कुमार संभव और रघुवंशम रचनाएं किसकी हैं? महान कवि कालिदास जी की हैं। भारत में एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक रुपए के जो नोट होता है उस पर किसके साइन होते हैं, तो जो आरबीआई के गवर्नर होते हैं, आरबीआई के गवर्नर के साइन नहीं होते हैं। आरबीआई के गवर्नर के साइन एक रुपए से ऊपर जितने भी नोट हैं सब पे आरबीआई के गवर्नर के साइन होते हैं, लेकिन जो एक रुपये और एक रुपये से कम होता है उस पर वित्त मंत्रालय के सचिव के साइन होते हैं, याद रखिएगा ये। भारत का कितना प्रतिशत भूभाग वन क्षेत्र से आच्छादित है? तो ये जो परसेंट है ये उन्नीस परसेंट है। आप लेटेस्ट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, ये चेंज होता रहता है। Birdie, eagle, bogey, par, tee, hole in one, ये सब किससे रिलेटेड है? तो ये गोल्फ से रिलेटेड है, याद रखिएगा गोल्फ से रिलेटेड हैं ये सारे शब्द। आ, आपका वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो आज हम इसे इतना ही पढ़ते हैं, इसके आगे हम सेकेंड वीडियो में कंटिन्यू कर लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।